कि दोस्तों एक कुष्टन जो बहुत जादा आप लोगों के दौरा पूछा जाता है क्योंकि वह चीज बहुत कोमन नहीं हर एक्जाम में तो नवदे विद्याले की जो टीजीटी पीजीटी परिक्षा होती है क्या उसमें नेगेटीव मार्किंग होती है तो एक तो आप जा चार कुष्टन गलत हुआ तो एक नमबर कटेगा तो निगेटीव मार्किंग आपको नवदे में रहता है और एक्जाम आपका दो लेबल पर होता है एक तो सीबीटी आपका ऑनलाइन एक्जाम होगा और उसके बाद आप जो है इंटर्व्यू के लिए पातर होते हैं फिर जाकी आपका टीटी के लिए भी और पीजीती के लिए B500 nao ka होता है बाकी त्यूंबर आपका यहाँ पर जो है लैंग्एज रहता है तो 120 नमबर पर में आपका सेलेक्सण होता हैरिष्हम आपको कहा जाता है किमांग में और यहां पर आपको तीन लैंग्वेज्वेज्ए आपको यहां पर रहता है उस तीनों लैंग्वेज में आपको कट आफ मार्स 40% सेपरेटली क्वालिफाय करना है तब आपका में पेपर चेक होगा 120 नंबर वाला और फिर इसका होगा सेम चीज थोड़ा सा पीजीटी में डिफरेंस होता है लैंग्वेज दो ही रहते हैं 20 मार्स का इसमें भी 40-40% जो है आपको कवर करना है तब जाके आप उसमें आप क्वालिफाय होते हैं ठीक है तो यह मतलब तब आप 130 नंबर आपका जो में है वह आपका चेक होगा तो 130 नंबर पीजीटी में मे की निगेटी मार्किंग होता है बाकी आप लोग अभी जुलाइ में आपको जैसा कि आप जानते हैं कि फॉर्म आपको बढ़ाना है 15 जुलाइस से 15 अगस तक 30 सेप्टेंबर को एक्जाम होगा आप तो हर साल ही होगा तो बढ़ियां से तैयारी में जुट जाईए अपने लेबल पर तैयारी करना आप शुरू कर दीजे बाकी आप लोग को टीचिंग वाला यूटूब चैनल पर और पी डवलू के आप पर गाचस भी दिखाए देंगी बहुत जल्ड आप पी डवलू के आप पर टीचिंग महापैक ले सकते हैं एक साल या दो साल के लिए सभी एकसेस मिल जाएगी जिसमें के सीटेड और बाकी एक्जाम और आने वाले समय में एनपीस भी मिलेगा थैंक यू वेरी मुच बाबाए जैहिन